अज़ा.com में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए बहुत सिंपल वेजिटेबल लेकर आए हैं जिसका नाम है सूखी और दही अर्भी की सबजी सूखी और दही अर्भी की सबजी बनानी के लिए हमें चाहिए कटिवी अर्भी, कटेवे आलू, राई, जीरा, हींग, हारी मिर्च, हल्दी, नमक, सुखा धनिया, लाल मिर्च, हरा धनिया, और मतावा धाई एक पैन में दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे अब इसमें हाफ टीस्पून राई और हाफ टीस्पून जीरे का मिशन डालेंगे अब इसमें कटीवी हरी मिर्च डाल कर मिलाएंगे अब इसमें वन फोर टीस्पून हिंग डालेंगे इसके बाद इसमें कटीवी अरबी और कटे वे आलू को डाल कर मिलाएंगे आप चाहें तो इस सबजी को बिना आलू का उपयोग के भी बना सकते हैं अब इसमें वन टीस्पून हल्दी और वन टीस्पून नमक डाल कर मिलाएंगे अब इसे ढख कर पाद से दस निट तक दीमी आज पर पकाएंगे अब ढखकन हटा कर इसमें वन टीस्पून सुखा धनिया और वन टीस्पून लाल मिर्च डाल कर मिलाएंगे अब इसे दो से तीन मिल्ट तक पका कर कटा हुआ धनिया मिला देंगे इस तरह से सूखी अर्बी की सबजी तैयार है अगर आप दही अर्बी बनाना चाहते हैं तो सूखी अर्बी की सबजी में आधा बाउल मतावा दही डाल कर दो से तीन मिला कर पकाएंगे आप चाहें तो इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल सकते हैं इस तरह से धई अर्बी की सबजी तैयार है उमीद है आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी आप स्क्रीन पर दिये गए वीडियो लिंक पर क्लिक करके हमारी अन्य रेसिपी को भी देख सकते हैं अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो हमारे यूटूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें जल्दी एक नई रेसिपी के साथ आप से फिर मुलाकाथ होगी तब तक के लिए बाई